ये रोती हुई महिलाएं और बच्चियां, इनकी कराह सुनकर कोई भी हिल जाए, क्योंकि एक परिवार पर जब एक हादसा कहर बनकर टूटा तो महिलाओं और बच्चियों समेत तेरह लोगों की मौत हो गई। दरअसल ये हादसा कुशीनगर जिले के नेबुआ नौरंगिया थाना क्षेत्र के नौरंगिया गांव में हुआ, जहां शादी का माहौल था, खुशी का माहौल था, हल्दी की रस्म चल रही थी। कुछ देर पहले तक जहां मंगल गीत गाए जा रहे थे, वहां अचानक मौत का तांडव शुरू हो गया। मंगल गीतों की जगह चीख पुकार मच गई, अफरा तफरी का माहौल मच गया और शुरू हो गया राहत बचाव का शोर। जानकारी के मुताबिक हल्दी की रस्म को लेकर बड़ी तादाद में महिलाएं एक कुएं के स्लैब पर इकट्ठा हुई थीं। तभी कुएं का कमजोर स्लैब टूट गया। कई महिलाएं और लड़कियां कुएं में गिर गईं। हादसे के बाद अपनों को बचाने की कोशिश में कई महिलाएं भी कुएं में कूद पड़ीं। गहरे कुएं में पानी ज्यादा था, लिहाजा जान बचाना मुश्किल हो गया और हादसे में कई महिलाओं और बच्चियों समेत जिंदगी की आखिरी जंग हार गईं।
सर, एक बड़ा हादसा हुआ है, क्या पूरी जानकारी क्या मिली?
एक दुखद हादसा हुआ। ये नौरंगिया टोला गांव में एक पुराना कुआं था जो पहले से स्लैब से ढका था और उसके ऊपर कुछ महिलाएं और बच्चे बैठे थे। एक शादी का कार्यक्रम था, उसमें वजन ज़्यादा होने के कारण वो स्लैब टूट गया और उसके ऊपर जितने लोग बैठे थे सब लोग कुएं के अंदर चले गए और मलबा उनके ऊपर गिर गया था और उनको फिर अस्पताल लेके गए थे, बट रास्ते में ही और ब्रॉड डेड वो था। अभी तक यहाँ पे ग्यारह बॉडीज़ यहाँ पे मॉर्चुरी में है और सारे महिलाएं और बच्चियां हैं और दो की हालत वहाँ गंभीर बताया जा रहा है। अभी उनकी स्थिति यहाँ आने के बाद पता चलेगा।
वहीं इस हादसे पर प्रधानमंत्री मोदी ने दुख व्यक्त करते हुए ट्वीट किया। उन्होंने Twitter पर लिखा कि उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में हुआ हादसा हृदय विदारक है। इसमें जिन लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है, उनके परिजनों के प्रति मैं अपनी गहरी संवेदना व्यक्त करता हूं। इसके साथ ही घायलों के जल्द से जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूं। स्थानीय प्रशासन हर संभव मदद में जुटा है। सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी हादसे के बाद ट्वीट कर दुख जताया। सीएम ने लिखा कि जनपद कुशीनगर के ग्राम नौरंगिया स्कूल टोला की एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना में हुई ग्रामवासियों की मृत्यु अत्यंत दुखद है। मेरी संवेदनाएं मृतकों के शोक संतप्त परिजनों के साथ हैं। प्रभु श्री राम से घायलों के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना है। वहीं इस हादसे के बाद लोगों का आरोप है कि एम्बुलेंस को जल्दी आने के लिए कॉल किया गया था, मगर एम्बुलेंस देरी से पहुंची। लोगों का कहना था कि शायद अगर एम्बुलेंस जल्दी पहुंची होती तो कुछ महिलाओं की जान बचाई जा सकती थी। हालांकि एम्बुलेंस आने से पहले पुलिस मौके पर पहुंची और ग्रामीणों की मदद से किसी तरह कई महिलाओं और बच्चियों को अस्पताल में भर्ती कराया।
वहीं इस हादसे के बाद प्रशासन की ओर से मृतक के परिजनों के लिए चार चार लाख रुपए की आर्थिक मदद देने की घोषणा की है।
सर, यहाँ पे जो कुछ परिजन थे, एक, एक आदमी बताया कि वो दो घंटे तक लगातार एंबुलेंस ट्राई करते हैं, लेकिन सरकारी एंबुलेंस नहीं मिली। मौके पर पुलिस पहुंची है, पुलिस अपनी गाड़ियों से ले गई। कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग की बड़ी लापरवाही है।
नहीं, वो जांच का विषय है। पहले तो हम पहले घटना को देख लें, लोग जो घायल है और जो यहाँ का जो काम है उसको देख लें। रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी क्लोज नहीं किया गया, उसके बाद जिनकी भी अगर लापरवाही है उस पर जांच करके कार्रवाई की जाएगी। और जो मृतक परिजन है उनको हर एक मृतक को चार लाख रुपए का जो राहत आर्थिक सहायता भी दी जाएगी।
खैर, होनी को कौन टाल सकता है। अब पैसे तो मिल जाएंगे, मगर क्या इस परिवार की खुशी फिर लौटाएंगी? क्या जिंदगियां फिर मिल जाएंगी? अगर वक्त पर एम्बुलेंस की मदद मिल गई होती तो शायद आज कई जिंदगियां बचाई जा सकती थीं। Punjab Kesari टीवी के लिए कुशीनगर से अनूप की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।